हेलो दोस्तों, welcome to IGNOU Study Adda. आज हम पढ़ने जा रहे हैं networking device के अंडर में gateway. तो आज हम देखेंगे कि gateway क्या होता है और उसको हम कैसे यूज़ करते हैं और उसके बेनिफिट क्या है और उसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Gateway is a network connecting uh, device that can be used to connect two device in two different network implementing different networking protocol. मतलब gateway दो डिवाइस को आपस में जोड़ता है एंड जिनका नेटवर्क भी डिफरेंट हो। जैसे यहाँ पे डायग्राम में है कि आपका ये है डिवाइस ए और ये है आपका डिवाइस बी, ठीक है। दोनों को कनेक्ट करने के लिए मैंने gateway का यूज़ किया और ये है नेटवर्क वन और ये है नेटवर्क टू, ठीक है। आप मान लो कि इसमें आपका लैन है और इसमें आपका वैन या फिर मैन है, ठीक है। और दोनों ही आपके, ये दोनों नेटवर्क आपके डिफरेंट प्रोटोकॉल्स पे आपका काम करता है, ठीक है। तो इन दोनों डिवाइसेस को जोड़ने के लिए जो कि डिफरेंट प्रोटोकॉल पे और डिफरेंट नेटवर्क पे काम करते हैं वो आपका gateway होता है, ठीक है। तो आइए पहले इसको मैं gateway को एक डायग्राम के थ्रू भी पहले हम देख लेते हैं, बाद में थ्योरी करेंगे। जैसे ये है मेरा डिवाइसेस, ठीक है। यहाँ पे मेरे तीन डिवाइस लगे हुए हैं जो कि लैन से कनेक्टेड हैं, ठीक है। और यहाँ पे मेरा अदर है जो कि मेरा वैन से कनेक्टेड मेरे डिवाइसेस हैं और इन दोनों का प्रोटोकॉल बिल्कुल ही अलग है। इस इसका जो आपका प्रोटोकॉल होगा वो लैन के अकॉर्डिंग होगा और इसका वैन के अकॉर्डिंग होगा, ठीक है। और इन दोनों को आपस में जो कनेक्टिंग करने वाला काम है वो काम आपका gateway करता है। दो डिफरेंट नेटवर्क और प्रोटोकॉल के बीच में जो एक संतुलन बिठाना हो, ठीक है, वो काम या फिर दोनों को कनेक्टिंग करने वाला काम आपका gateway करता है, ठीक है। ये था सिंपल वे में gateway का एक्सप्लेनेशन। अब आइए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि हमें वहाँ पे लिखना भी होता है तो कौन-कौन से पॉइंट हम लिख सकते हैं। अगला पॉइंट है मेरा, gateway are also known as protocol converter because it can convert the data packet as per the destination network protocol requirements, ठीक है। इसका ये मतलब है कि ये अपने हिसाब से gateway क्या है, प्रोटोकॉल को चेंज करता है। लाइक ये अगर लैन पे है और इसको वैन पे चाहिए तो जो इसका डेटा होगा उसके जो प्रोटोकॉल होंगे वो लैन के हिसाब से होंगे, बट इसको तो वैन के हिसाब से चाहिए। तो ये क्या करेगा gateway, इसके डेटा का जो प्रोटोकॉल है चेंज करके इसके अकॉर्डिंग का बना देगा, ठीक है।
अगला पॉइंट है मेरा, a gateway operate up to layer five of the O S I model. तकरीबन जो gateway है आपका वो हर एक लेयर पे वर्क करता है आपके ओ एस आई मॉडल के। It store information about the routing path of the communicating network. मतलब जो आपके डेटा पैकेट ट्रैवल करते हैं नेटवर्क पे, तो ये उन सब की डिटेल को जो राउटिंग पाथ है, मतलब वो किस रास्ते से ट्रैवल कर रहे हैं उसको भी स्टोर करता है। अगला पॉइंट है, it also provide security and packet filtration. मतलब ये आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, करता है प्लस क्या पैकेट फिल्ट्रेशन, मतलब कि आ, कौन सा डेटा किसको जाना है, ठीक है, तो ये वाला काम भी जो क्या है gateway करता है। ये ब्रॉडकास्ट नहीं करता, जो डेटा जिसका है उसी के पास जाना चाहिए। तो ये जो है फिल्ट्रेशन वाला काम gateway करता है। आइए देखते हैं इसके advantages. Provide security because it uses packet switching technique to transmit data across the network. Packet switching में आ, मैंने पढ़ा चुका है, वीडियो है इसकी, आप लिंक में देख लीजिएगा। तो ये सिक्योरिटी कैसे प्रोवाइड कराता है कि जो ये डेटा को ट्रांसमिट करता है, ठीक है, पैकेट स्विचिंग के थ्रू, टेक्निक के थ्रू ये डेटा को ट्रांसफ़र कर रहा है नेटवर्क पे, तो इसका सेंस क्या है कि जो मेरे डेटा होंगे वो एक पैकेट के फॉर्म में जा रहे हैं, मतलब उसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर सकता। इसमें डेटा आपका इनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, तो इसीलिए क्या है, और और दूसरी चीज़ क्या है कि इसमें पैकेट एक ही रास्ते से ट्रैवल नहीं करते, हर एक पैकेट अपने लिए जो रूट है वो खुद डिसाइड करता है, तो यहाँ पे क्या सिक्योरिटी ज़्यादा हो जाती है। अगला पॉइंट है मेरा, it has control over both collisions as well as a broadcast domain. मतलब इसका कंट्रोल होता है किस पे, कोलाइजन, मतलब जब पैकेट्स आपस में क्या है टकराए नहीं, जब वो ट्रैवल कर रहे होते हैं तो यहाँ पे ये इस चीज़ का कंट्रोल रखता है कि कि वो सारे पैकेट्स आपस में टकराए नहीं, और दूसरा क्या है कि ब्रॉडकास्ट ना हो, जो पैकेट जिसका है सिर्फ उसी को डिलीवर हो, मतलब जो मैसेज जिसके लिए है सिर्फ उसी को के पास जाए, सबके पास ना जाए। अगला पॉइंट है, it uses a full duplex mode of communication. मतलब ये क्या है, ये बोथ साइड ये मोड में मीन्स काम करता है। जैसे लाइक आप टेलीफोन पे बात करते हो कि आप बोल भी सकते हो और आप सुन भी सकते हो, तो ये क्या डेटा का ट्रांसमिट भी करता है और रिसीव भी करता है, मतलब सेंड भी कर सकता है और रिसीव भी कर सकता है। अगला पॉइंट है प्रोटोकॉल कन्वर्जन फैसिलिटी, ठीक है। तो ये एक नेटवर्क के प्रोटोकॉल को दूसरे नेटवर्क के प्रोटोकॉल में कन्वर्ट कर सकता है। And last point is gateway has capability of filtering. जैसा कि मैंने फिल्टरिंग का पॉइंट बताया था कि जिसका पैकेट है उसी का मैसेज उस आ, उसका मैसेज उसी तक जाना चाहिए, किसी अदर पर्सन को नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रॉडकास्ट नहीं होता है, जस्ट फिल्टरिंग होता है ताकि आपका जो डेटा का सिक्योरिटी है वो चीज़ आपका बना रहे। डिसएडवांटेजेस आपके, quite difficult for network admin to install और कॉन्फ़िगर देम। ये क्या है, gateway को कॉन्फ़िगर करना और इंस्टॉल करना नेटवर्क एडमिन के लिए थोड़ा सा मुश्किल वाला काम हो जाता है। Time delay because a gateway must translate information from different protocol before passing it on. जब वो प्रोटोकॉल को चेंज करता है तो वो जो चेंज करने में जो टाइम लगता है उससे क्या है, उसमें काफ़ी वो टाइम ले लेता है, तो वो टाइम डिले हो जाता है। अदर पॉइंट है the major disadvantages of using a gateway in is its implementation cost. Cost इसमें जो क्या है वो कॉस्ट आपका काफ़ी ज़्यादा आता है, तो ये इसका मेजर डिसएडवांटेजेस है। So it will not be so effective to be use for small network और फॉर अ सिंगल नेटवर्क। इसीलिए इसको किसी छोटे या फिर सिंगल नेटवर्क पे यूज़ करना इफ़ेक्टिव नहीं रहता, मतलब समझदारी नहीं रहती क्योंकि इसमें कॉस्ट बहुत ज़्यादा ही आता है। तो ये था इसका डायग्राम, ठीक है। तो ये आपके ignou के एग्ज़ाम में फाइव मार्क्स का या फिर सेवन मार्क्स का आएगा, तो उसके लिए इतना लिखना और ये सारा इनफ है। I hope कि आपको लेक्चर समझ में आया हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें। Thank you.